हे नमस्कार दोस्तों, तो यहाँ पे मेरे पास Samsung Galaxy A34 5G जो कि यार तीस हजार रुपए के अंदर स्मार्टफोन आता है, मुझे ये अट्ठाईस हजार रुपए का पड़ा है और इसको मैं करीबन सात दिन से ज्यादा हो चुका है full to as a daily driver use कर रहा हूं। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं ना तीस हजार रुपए के अंदर किस तरीके का आपको ये samsung का स्मार्टफोन मिल जाएगा। आप देखो अनबॉक्सिंग वगैरह नहीं करेंगे क्योंकि यार बहुत पतला बॉक्स है, बॉक्स के अंदर आपको कुछ नहीं मिलेगा, एक केबल और एक फोन बस मिल जाएगा। अब अच्छी चीज ये है कि यार samsung अपने फ्लैगशिप वाली वाइब ना वो ये सस्ते वाले फोन में भी दे रहा है। बैक से पूरा एस ट्वेंटी थ्री की यार याद दिलाएगा आपको और इन हैंड फील भी देखोगे ना कुछ कुछ उसी प्रकार का यहाँ पे रखा हुआ है। लेकिन एक दो चीज मुझे यहाँ पे अच्छी नहीं लगी। एक तो देखो बैक से दिखने में अच्छा है, मैट फिनिश आपको अच्छी देता है, लुक्स बहुत ही बेहतरीन रहेंगे, लेकिन इस फोन को इतना मोटा बनाने की क्या जरूरत थी। मतलब अंदर से हॉलो ये फील होता है लेकिन फोन फालतू में टाइप में मोटा बना दिया गया है। इतना मोटा है कि बैक से अगर मैं दिखाऊं ये प्लास्टिक जो है हल्की सी दबती हुई भी फील होती है। मतलब ये सिर्फ हॉलो वाला वेट है। अगर आपको ऑन पेपर वेट भी बताऊं ना तो 199 ग्राम का आता है। और आपको ये भी कहूंगा कि इन हैंड फील के मामले में भी बहुत ही बेहतरीन बना के रखा है। मतलब हाथ में आपको एकदम भारी फील नहीं होता है, लेकिन तब भी यार ये थोड़ा सा वो वाइब देता है ना कि अंदर खाली जगह है, इसको पतला किया जा सकता था। मतलब इतना मोटा बनाया तो कम से कम जैक भैया को भी दे सकते थे ना, वो सब कुछ नहीं किया है। लेकिन बेसिक्स वगैरह मैं कहूंगा samsung ने इसमें अंदर अच्छे किए। डुअल स्पीकर मिलता है, लाउड है, क्लियरिटी अच्छी आ जाती है, हैप्टिक्स वगैरह जो वाइब्रेशन मोटर है वो भी इसके अंदर काफी बेहतरीन दी गई है। यार मजा आ गया मुझे यूज करके। और I P sixty seven की वाटर रेजिस्टेंट वाली रेटिंग भी मिलती है, पानी वगैरह में आप ले जाओगे तो आपको कोई दिक्कत देगा नहीं। हाइब्रिड सिम स्लॉट आपको मिल जाता है तीस हजार रुपए के अंदर, आजकल देखने को मिलता नहीं है। साथ ही साथ ग्यारह फाइव जी के बैंड आते हैं, फाइव जी के नेटवर्क बहुत ही बेहतरीन आएंगे, इवन एनएफसी का भी सपोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाएगा। लेकिन यार मैं एकदम शॉकिंग वाली चीज की बात करना चाहूंगा, ये तीस हजार रुपए के अंदर यही स्मार्टफोन है जिसके अंदर आपको फोर ईयर्स की सिक्योरिटी अपडेट मिलेगी। अभी एंड्रॉइड थर्टीन के साथ आउट ऑफ द बॉक्स आता है, यानी फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन तक आपको इसके अंदर एंड्रॉइड की अपडेट मिल जाएगी। एकदम किलर चीज है, मतलब कोई भी आपको ये स्मार्टफोन इतनी ज्यादा अपडेट नहीं देगा। लेकिन हाँ, इसका कुछ बुरा पहलू भी है कि यार ये है कि इसके अंदर एड्स और ब्लोटवेयर वगैरह भी samsung के आपको काफी ज्यादा देखने को मिलेंगे। मतलब अगर स्टार्टिंग में मैंने स्किप ना किया होता ना तो इसके अंदर बीस पच्चीस तो ब्लोटवेयर अलग से भरे हुए रहते, बहुत सारे ब्लोटवेयर इसके अंदर आउट ऑफ द बॉक्स ही आपको मिलेंगे, जिनको आप मोस्टली डिसेबल या अनइंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन उसके अलावा बाकी आपको वन यूआई तो देखो अच्छी मिल जाती है, स्मूथली वर्क कर रही है, फीचर्स वगैरह काफी सारे हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह, आपको साइड पैनल वगैरह सारे फीचर्स इसके अंदर मिल जाएंगे। फुल टू फीचर्स रिच आपको ये यूआई मिलेगी, कोई दिक्कत नहीं देगी। इवन इसके अंदर कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो, वो भी बिना अनाउंसमेंट किए। अब मेरे हिसाब से तो इसको यार मीडियाटेक ने बचा लिया, वरना इसके अंदर अगर एक्सिनोस होता तो बहुत बुरा हाल हो गया होता। अब देखो डायमेंसिटी टेन एटी आपको इसके अंदर मिलता है, एंटुटू स्कोर, गीकबेंच स्कोर आप देख लो, सीपीयू थ्रॉटलिंग में कुछ खास स्कोर नहीं करता है। यूएफएस टू पॉइंट टू की स्टोरेज भी है, राइट स्पीड थोड़ी सी स्लो इसके अंदर आई है samsung डिवाइस के साथ, पता नहीं आजकल क्या ही चल रहा है। मतलब अगर आपको ऐप ओपनिंग ऐप क्लोजिंग दिखाऊं, एकदम इंस्टेंटली स्विच भी करूं ऐप्स के बिटवीन में, ज्यादा कोई दिक्कत नहीं आती है, अच्छे से एकदम स्मूथली वर्क कर लेता है। लेकिन अटकता जरूर है, कहां अटकेगा, मान लो आपने कैमरा ओपन किया कोई हैवी चीज ओपन करी और उसके बाद आप दूसरे ऐप में गए तो वहां पे थोड़ा सा आपको शटर लैग्स वगैरह मिलेगा। इवन मैंने कैमरा एप्लीकेशन के अंदर भी कई बार देखा है कि यूआई अटक जाती है, व्यू फाइंडर भी अटक जाता है उसके अंदर, वो चीज रहती है। अगर आप इसके अंदर बैक टू बैक तीन चार ऐप अगर लगातार यूज करते हो तो उसके बाद इसके अंदर जरूर से आपको वो शटर लैग मिल जाएगा। मतलब अगर शटर लैग ना हो तो वो samsung का फोन ही कैसा, वो चीज आपको इसके अंदर मिलेगी। लेकिन बहुत माइनर सी आपको डे टू डे यूज में ज्यादा कोई दिक्कत नहीं देगा। नॉर्मल वाले काम तो आपके लिए अच्छे से कर देगा। लेकिन गेमिंग की क्या बात है, हम जानना है गेमिंग, भाई आप एक्सट्रीम सेटिंग तक इसके अंदर गेमिंग तो जरूर से कर सकते हो, और अगर आप 10-15 मिनट गेमिंग करते हो, कैजुअल गेमर हो, तो वो आपके लिए अच्छे से निकाल देगा। इवन जायरोस्कोप की भी परफॉर्मेंस मुझे बहुत ही अच्छी इसके अंदर लगी है। लेकिन यहां आपने सोचा कि मैं इसके अंदर हैवी गेमिंग करूंगा, बहुत लॉन्ग टर्म गेमिंग करूंगा, एक्सिनोस नहीं है ना, मैंने बताया था, वो चीज अच्छी हो जाती है, क्योंकि यार इसे अभी भी हीट हो जाता है। यार मैंने 15 मिनट इसके अंदर टीडीएम मैच खेले, यार फ्रंट स्क्रीन हीट होने लगी, बैक में मुझे हीट फील होने लगी, वो चीज इसके अंदर होती है। मतलब प्रोसेसर कोई सा भी हो भाई, ये हीट थोड़ा बहुत आपको जरूर से देगा। लेकिन हाँ, फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी आती है। बैटरी बैकअप मुझे काफी सरप्राइजिंगली अच्छा लगा है। छह घंटा प्लस का स्क्रीन ऑन टाइम आपको इजीली इसके अंदर मिल जाएगा। चार्जिंग यार पच्चीस वॉट की मिलती है, बॉक्स के अंदर चार्जर नहीं मिलेगा। पंद्रह सौ उसका ऐड जरूर से अलग से कर लेना, और उसमें कम से कम एक घंटा पच्चीस मिनट लगता है इसको फुल चार्ज होने में। बाकी अगर बात रही डिस्प्ले की, तो यहाँ पे एक चीज आप देख ही सकते हो कि ये आपको नॉच वाली डिस्प्ले मिलती है। अब तीस हजार रुपए के अंदर नॉच आपको मिल रहा है, मतलब यार बीस हजार रुपए के अंदर भी यार नॉच वाली डिस्प्ले को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, तो तीस हजार में कितना करेंगे ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन यार नॉच आपको जरूर से मिलेगा। बेजल्स वाला और साइड वाले देखो थोड़े से बड़े मिलते हैं, नीचे वाले आपको पतले मिलेंगे, थोड़ा सा इन्होंने राउंडेड कॉर्नर बनाने के लिए इस टाइप का करा हुआ है। लेकिन अगर मैं व्यूइंग एक्सपीरियंस की बात करूं, देखो यार एमोलेड डिस्प्ले है, सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की मिलेगी, थोड़ी चौड़ाई में आपको ये ज्यादा मिलती है, हजार निट्स की आपको इसकी पीक ब्राइटनेस मिलती है, आउटडोर विजिबिलिटी बहुत ही बेहतरीन आपको मिलेगी, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। अब samsung की डिस्प्ले है, क्वालिटी वाइज आई थिंक यार वन ऑफ द बेस्ट आपको जरूर से मिलेगी। डिस्प्ले की ट्यूनिंग बहुत अच्छी करके रखी है, हल्के से सैचुरेशन के साथ कॉन्ट्रास्टीनेस थोड़ा सा देता है, दिखने में बहुत ही बेहतरीन डिस्प्ले निकल के आते हैं। एमोलेड की क्वालिटी आपको एकदम एक नंबर की मिलेगी, कोई भी शिकायत वहां नहीं करोगे। वन ट्वेंटी हर्ट्ज भी एकदम स्मूथली इसके अंदर चलता हुआ मिलता है। बाकी आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन भी मिल जाती है, एंड हाँ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलता है। अब इतना कोई फास्ट स्कैनर नहीं है, डिसेंट टाइप का आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलेगा। इन दी एंड बात रही कैमरास की, 48 मेगापिक्सल का ओआईएस के साथ आने वाला मेन कैमरा सेंसर मिलता है। वीडियो रिकॉर्डिंग आप
फोर के थर्टी एफ में आप वीडियो रिकॉर्डिंग देख सकते हो किस तरीके की आ रही है। और इधर देखें, इधर धूप है ना, किस तरीके का आपको यहाँ पे एडजस्टमेंट देखने को मिल रहा है। भाग के देखते हैं यार किस तरीके का मिल रहा है, आ जाओ। रुको, रुको। तो कैसी है ओ I S जरूर से बताना। और मस्त चीज ये है ना कि यार फ्रंट सेल्फी कैमरा से फोर के आप थर्टी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। स्टेबलाइजेशन नहीं मिलती है, लेकिन रिकॉर्डिंग यार अच्छी आ रही है। आप देखो बैकग्राउंड कैसे मैनेज कर रहा है। और सबसे मस्त वाली चीज दिखाओ, यहीं पे वीडियो बनाते बनाते आप चेंज कर सकते हो यार बैक कैमरा में, दोनों में ही फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग होती है। ये एकदम मजेदार अब चीज आपको मिलेगी।
बाकी 8 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा भी इसके अंदर मिल जाता है। काफी डिसेंट सी एवरेज का कैमरा मिलेगा, डिटेल्स वगैरह कुछ खास निकल के नहीं आती। इवन आउटडोर में भी यार डिटेल्स काफी कम इसके अंदर रहती है। 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा है, वो भी बहुत ही एवरेज सा वाला मिलता है। बाकी मेन कैमरा सेंसर से बात रही, यहाँ पे यार मैंने वीवो की वी ट्वेंटी सेवन के साथ भी कंपेयर इसको कराया, तो आप साइड बाय साइड इमेजेस देख पाओगे कि यार वीवो का कितना बेहतरीन आप डायनेमिक रेंज और लाइट को जो कंट्रोल कर रहा है वो samsung यहाँ पे मिस आउट कर दे रहा है। इवन पोर्ट्रेट मोड में भी देखो या नॉर्मल लाइटिंग में भी देखो, यहाँ पे यार samsung को थोड़ी अपनी एचडीआर और डायनेमिक रेंज को बेटर करना पड़ेगा। काफी सारी सिचुएशन में मैंने देखा है यार अच्छे से वर्क भी कर लेता है। जैसे इंडोर्स में मैंने फोटो खींची तो डिटेल्स अच्छी निकल के आ रही है, स्किन टोन को भी अच्छे से मेंटेन करके रखा है, लेकिन जहां बैकग्राउंड में एकदम हार्श लाइटिंग निकल के आती है ना, वहां पे थोड़ा सा ये दिक्कत देता है, कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। बाकी यार फ्रंट सेल्फी कैमरा से मैं खासा निराश हूँ। तेरह मेगापिक्सल का मिलता है, यहाँ पे डिटेल्स की कमी आपको खासकर देखने को मिल जाएगी, खासकर अगर आप इंडोर में खींचते हो तो वहां पे भी आपको यार डिटेल्स बहुत ही कम मिलती है, जो कि यार मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। आउटडोर वगैरह में खींचोगे तो वहां पे ठीक ठाक सी आपको डिटेल मिल जाएगी, लाइट कंट्रोल भी ठीक ठाक सा आपको मिलता है। पोर्ट्रेट मोड के अंदर इतना लाइट कंट्रोल नहीं रहता है। बाकी अगर आप नॉर्मल खींचोगे तो वो एवरेज टाइप वाली फोटोज ओवरऑल निकल के आती है। देखिए यार ओवरऑल अगर मैं बात करूं, स्मार्टफोन बनाया अच्छा है samsung ने, लेकिन प्राइसिंग हर बार की तरह इस बार भी बेकार करी है। मान लो अगर यार पच्चीस हजार का लॉन्च होता, ऑफर वगैरह लगा के बाईस तेईस का मिलता तो आई थिंक यार एक बार को रिकमेंड किया जा सकता था, उस टाइप वाला स्मार्टफोन आपको जरूर से मिल जाएगा। लेकिन तीस हजार रुपए के अंदर भाई वीवो वी ट्वेंटी सेवन ले लो, आप कैमरे से खुश रहोगे, डिस्प्ले से खुश रहोगे। अगर आपको कहीं मिल जाए बाईस तेईस का ना, ले सकते हो। बाकी यार तीस हजार के रेंज में तो मैं इसको रिकमेंड आपको नहीं कर पाऊंगा। बाकी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मिलता हूं आपसे नई वीडियो में, till then take care, bye bye.